हेलो गाइस, आज हम बच्चों की फेवरेट सुपर टेस्टी लाजवाब fingers की रेसिपी शेयर करने जा रहे हैं। fingers बच्चों को बहुत पसंद आते हैं, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो आज हम poha से fingers बनाकर तैयार करेंगे। वैसे तो हम आलू से fingers बनाकर तैयार करते हैं, लेकिन आज हम poha से fingers बनाकर तैयार करेंगे। यह fingers खाने में बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी लगते हैं। वैसे तो मिक्सी जार में इन पोहों को डालकर हम इजीली इसका फाइन पाउडर बनाकर तैयार कर सकते हैं, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि हमारे पास मिक्सी जार नहीं होता है, तो आज हम बिना मिक्सी जार के ही इन पोहों से fingers बनाकर तैयार करेंगे। तो सबसे पहले हम इसे फटाफट से दो से तीन बार अच्छे से वॉश कर लेते हैं। पोहों में पानी डालकर हम हाथ से इस तरह से इसे क्लीन कर लेंगे और फटाफट से इसे निकाल लेंगे। तो ये हमने दो से तीन बार पोहों को अच्छे से वॉश कर लिया है। अब हम एक दूसरा बॉल लेंगे और उसके ऊपर रखेंगे ये छलनी और अपने poha को इस पर डाल देंगे ताकि जो भी एक्स्ट्रा पानी होगा वो नीचे निकल जाएगा और poha हमारे एकदम खिले खिले हो जाएंगे। poha पानी को बहुत जल्द सोख कर लेंगे और ये poha हमारे खिले खिले हो जाएंगे, तो इसलिए हम इसे 10 मिनट के लिए एक साइड में रखते हैं। और इधर हमने ये दो मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू लिए हैं। फ्रेंड्स, ये उबले हुए आलू हैं, इनको हमने ठंडा कर लिया है। ठंडा होने के बाद हम इन आलूओं को छीलेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताएं। तो ये आलूओं को हमने छील कर तैयार कर लिया है। तो अब इन आलूओं को हम करते हैं कद्दूकस। ध्यान रहे फ्रेंड्स, आलू आपके एकदम ठंडे होने चाहिए। ठंडे होने के बाद ही हम आलूओं को कद्दूकस करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये आलूओं को हमने कद्दूकस कर लिया है। तो ये कद्दूकस आलू हमारे बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। आप चाहें तो आलूओं को मैश भी कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, इधर हमारे पोहों से पानी भी बिल्कुल अलग हो चुका है। तो ये आप देख सकते हैं छलनी से बिल्कुल भी पानी नहीं टपक रहा है। और, और ये पोहों ने भी पानी को अच्छे से सोख कर लिया है। poha पानी को बहुत जल्द सोख कर लेते हैं। तो अब इसे हम निकालते हैं एक बड़े बॉल में और इसको हम करेंगे मैश। फ्रेंड्स, poha के fingers को हम दो तरह से बनाकर तैयार कर सकते हैं। एक तरीका हमारा ये है कि हम इस तरीके से पोहों को सोख कर कर उन्हें अच्छे से मैश कर लें, और दूसरा तरीका ये है कि आप पोहों को मिक्सी जार में डालकर उसका फाइन पाउडर बना लें। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि हमारे पास मिक्सी जार नहीं होता है, तो हम इस तरीके से भी बच्चों के लिए ये poha fingers बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो अब इसमें हम ऐड करते हैं ये मैश किए हुए आलू। सो फ्रेंड्स, आज हम बहुत ही इजीली तरीके से ये poha आलू के fingers बनाकर तैयार करेंगे। ये fingers खाने में बहुत ही ज़्यादा लाजवाब लगते हैं। आप भी एक बार इस तरीके से ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो अब इसमें हमने ये आधा चम्मच नमक ऐड कर दिया है, आधा चम्मच हमने ये लाल मिर्ची पाउडर ऐड कर दी है, आधी चम्मच से भी कम हमने हल्दी पाउडर ऐड कर दिया है और ये आधा चम्मच से भी कम गरम मसाला ऐड कर दिया है। मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही ऐड करें। अब इसमें हम ऐड करेंगे दो चम्मच के करीब कुकिंग ऑयल।
कुकिंग ऑयल ऐड करने से ये डो अच्छे से बाइंड हो जाएगा, हाथ पर चिपकेगा नहीं। अब हम थोड़ा सा ऑयल हाथ पर भी लगा लेते हैं और इसका डो लगाकर तैयार कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं डो हमारा बिल्कुल लग कर तैयार हो चुका है। बाई चांस ये डो आपका अगर गीला हो जाता है इस टाइम पर तो आप इसमें एक कप के करीब बेसन भी ऐड कर सकते हैं। इस तरह से ये डो आपका अच्छे से बाइंड हो जाएगा। तो इसमें हमें बिल्कुल भी बेसन की ज़रूरत नहीं पड़ी है। तो अब हम poha fingers बनाना शुरू करते हैं। थोड़ा सा हाथ को हम ग्रीस कर लेते हैं और थोड़े से मिक्सर को हम अपने हाथ पर लेंगे और इस तरह से हम इसे बाइंड करेंगे और इसे हम दोनों हाथ से हथेलियों से इस तरह से प्रेस करते जाएंगे। तो इस तरह से ये हमारा fingers बनकर तैयार हो जाएगा। fingers आप अपनी पसंद के थोड़े से मोटे थोड़े से पतले बनाकर तैयार कर सकते हैं, लेकिन आज हम मीडियम साइज़ के fingers बनाकर तैयार करेंगे। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये fingers हमारा बनकर तैयार हो चुका है। देखने से ही आपको पता चल रहा होगा कि यह fingers कितना लाजवाब बना है। तो ये एक fingers हमारा बनकर तैयार हो चुका है। देखा फ्रेंड्स कितना आसान है इस fingers को बनाना। तो बिल्कुल हम उसी तरह से दूसरा fingers बनाकर तैयार करेंगे। तो फिर से हम थोड़ा सा बैटर लेते हैं और दोनों हाथ की हथेलियों से इसे प्रेस करते जाएंगे और इस तरह से ये दूसरा फिंगर भी हमारा बनकर तैयार हो चुका है। तो बिल्कुल इसी तरह से ये हमने सारे fingers बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो ये आप देख सकते हैं, देखने से ही आपको पता चल रहा होगा कि ये fingers कितने लाजवाब लग रहे हैं और ये बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आते हैं। तो सो फ्रेंड्स, आप भी अपने घर पर एक बार इस तरीके से ये poha fingers को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो अब poha fingers बनाने के लिए हमने कुकिंग ऑयल को गर्म होने के लिए रख दिया है। ऑयल हमारा अच्छा गर्म हो चुका है, अच्छी हीट आ रही है। तो चेक कर लेते हैं। तो बिल्कुल मीडियम टू हाई फ्लेम पर हम इन fingers को सेक कर तैयार करेंगे। तो ये आप देख सकते हैं बैटर हमारा ऊपर उठ के आ रहा है। तो ये ऑयल हमारा रेडी है fingers तलने के लिए। तो अब हम एक एक करके अपनी कढ़ाई में fingers को ऐड कर देंगे। ध्यान रहे फ्रेंड्स, fingers को हमें दूर दूर कर कर डालना है, इन्हें एक साथ नहीं डालना है, नहीं तो ये चिपक जाएंगे। गैस का फ्लेम अब मीडियम कर देंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम पर ही इन fingers को हम सेक कर तैयार करेंगे। तो हमें एक एक कर कर थोड़ी थोड़ी दूरी पर fingers को ऐड कर देना है और, और इसे एक मिनट बाद हम अलट पलट करेंगे। इन्हें हम तुरंत अलट पलट नहीं करेंगे। सो फ्रेंड्स, देखा आपने इन fingers को बनाना कितना आसान है और ये fingers खाने में उतने ही लाजवाब लगते हैं। तो अब हम अपने fingers को अलट पलट कर कर गोल्डन ब्राउन चित्ती आने तक सेक लेते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको ये मेरी recipe ज़रा सी भी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताएं कि आपको ये मेरे poha fingers की recipe कैसे लगी। तो ये आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, fingers पर हमारी अच्छी गोल्डन ब्राउन चित्ती आ गई है। देखने से ही आपको पता चल रहा हुआ कि ये fingers कितने क्रिस्पी बने हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, अच्छे से तरीके से ये fingers हमारा सिक्का तैयार हो चुका है। तो बिल्कुल इसी तरह से हमें अपने सारे fingers को सेक कर तैयार कर लेना है।
fingers बच्चों को बहुत पसंद आते हैं। इन्हें हम बच्चों को हल्की फुल्की भूख में दे सकते हैं। बच्चे इन्हें बड़े प्यार से खाएंगे। तो अब इन्हें हम रखते हैं एक साइड में और बिल्कुल इसी तरह से हम अपने दूसरे fingers भी सेक कर तैयार कर लेंगे। फ्रेंड्स, poha fingers को बनाना बहुत आसान है। अगर हम कुछ बातों का ध्यान रखें तो हम इजीली तरीके से poha fingers बनाकर तैयार कर सकते हैं और इन्हें हम सुबह शाम के नाश्ते में या फिर बच्चों को हल्की फुल्की भूख में सर्व कर सकते हैं। poha fingers बनाने के लिए सबसे पहले आप poha को अच्छी तरह से वॉश कर लें। उसके बाद छलनी में डालकर उसका पानी अलग कर दें। जब पोहों से पानी अलग हो जाए उसके बाद इन्हें मैश कर लें और आलू को ग्रेटर कर लें। आलू भी एकदम आपके ठंडे होने चाहिए और टेस्ट के अकॉर्डिंग मसाले ऐड कर कर बैटर लगाकर इस तरीके से poha को बनाकर तैयार कर लें। अगर बैटर आपका गीला हो जाता है तो आप उसमें थोड़ा सा बेसन डाल लें। तो इस तरह से ये poha fingers बनकर तैयार हो जाते हैं। I hope कि आपको ये मेरी recipe ज़रूर से पसंद आई होगी। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। Stay home, stay safe, bye bye.